वो आ गया। देखो देखो वो आ गया।
तो काफ़ी बार क्या होता है कि हस्बैंड साहब बोलते हैं वाइफ को कि भाई लिख के दे तो मैं रखूँगा। तो ऐसी कंडीशन में वाइफ, तो देखो वन वर्ड में समझाऊँ, अगर आपका हस्बैंड आपको बोलता है भाई ये लिख के दे दे और मैं तेरे को रखने के लिए तैयार हूँ, तो आँख बंद करके उसके पास जाओ, रह लो। अब प्रोविजंस, अगर मान लो कोई ऐसे लिखवाता है तो पहली बात तो वो वॉइड है, वॉइड मतलब जीरो, उसकी कोई वैल्यू। अगर लिखवा भी लिया है, मान के चलो आपसे लिखवा लिया कि भाई तू केस नहीं करेगी, तो ये सब मतलब बहुत सारी कंडीशन है वो लिखवा दी, और कल को तुमने वो सब ब्रीच कर दिया, तो हस्बैंड साहब court नहीं जा सकते कि भाई इसने ब्रीच कर दिया, इसने कॉन्ट्रैक्ट किया था मेरे साथ और अब ये इसको, क्योंकि वो वॉइड है, court की नज़रों में वो जीरो है, जीरो। अब इसके जो प्रोविजन मिलते हैं वो मिलते हैं हमें section 28 of Indian Contract Act, उसमें लिखा हुआ है कि अगर तुम किसी को रिस्ट्रेन करते हैं लीगल प्रोसीडिंग के लिए, यानी कि रोकते हैं कि भाई मेरे खिलाफ लीगल प्रोसीडिंग नहीं चलाएगी, यानी कि केस नहीं करेगी, सिविल क्रिमिनल जो भी है, तो वो सब वैलिड नहीं है, उनकी वैल्यू जीरो है। ओके, तो अगर आपके हस्बैंड साहब बोल रहे हैं कि भाई लिख के दे, तो आप लिख के दो, बेच। आप खुद सोचो अगर ऐसा होता, लिखवाने वाला सीन होता, हालांकि ये गाँव वाँव में चलता है लेकिन उनको एक्चुअल नॉलेज नहीं, तो नॉलेज यही है, तो आप सुन लो। तो क्या है, अगर मान लो ये सब होता तो जिस दिन शादी हो रही होती, भाई जिस दिन शादी हो रही होती, जैसे किसी हस्बैंड वाइफ की शादी हो रही होती, इधर फेरे चल रहे होते और उधर वकील साहब बैठे होते, हाँ भाई बताओ क्या क्या कंडीशन लिखो, तो ये सब वैलिड नहीं है, इनकी जीरो वैल्यू। अब मान के चलो और कंडीशन से ये तो हो गया केस। अब मान लो हस्बैंड साहब कुछ और कंडीशन लगाते हैं कि तू फोन यूज़ नहीं करेगी, तू ससुराल वालों से बात नहीं करेगी, फलाना ढिकाना जो भी, कि भाई तू ये वाले कपड़े नहीं पहनेगी, टिकटॉक नहीं चलाएगी, मतलब बहुत सारी चीज़ें, व्हाट्सएप यूज़ नहीं करेगी, रात को जल्दी सोएगी। तो ये सब ना अगर मान लो आपने लिख दिया है और कल को आपने ये सब ब्रीच कर दिया तो हस्बैंड साहब court नहीं जा सकते, क्योंकि आर्टिकल 21 सुप्रीम होता है। ओके, और जो ये सब है ये प्राइवेसी है आपकी, कि भाई कुछ भी अपनी पसंद का करना, वो article 21 right to life with personal dignity, इसको ये समझो कि ऊपर भगवान और नीचे आर्टिकल 21 बराबर है। और तो अगर ऐसी कंडीशन आ रही है लिख, लिखने वाली तो भाई लिख दो, कोई दिक्कत की जीरो वैल्यू है। हालांकि ये सब गाँव वाँव में होता है और वो करते भी हैं, उनको पता है। तो अगर लिख दिया है तो वाइफ फ्यूचर में केस कर सकती है, ऐसा कोई बाउंड नहीं है। और हस्बैंड साहब court भी नहीं जा सकते उस चीज़ को लेके। मान लो आपने लिख के दे दिया और बाद में अपने केस, तो हस्बैंड साहब ये नहीं दिखा सकते कि भाई देखो इसने तो लिख के दिया था, अब ये केस कैसे कर रही है। तो जज साहब उसकी ही, उसको ही तसल्ली देंगे, भाई तूने पहली बात तो करवा कैसे लिया, ये वैलिड ही नहीं है। ओके, क्योंकि court में कॉन्ट्रैक्ट वो एनफोर्स कराए जाते हैं जो एनफोर्सेबल बाय लॉ हो, एनफोर्सेबल बाय लॉ हो। तो Indian Contract Act में काफ़ी सारी लिस्ट दे रखी है कि जो चीज़ें वॉइड वैलिड हैं, तो मतलब जो वॉइड हैं उनको माना नहीं जाएगा। तो आप बेशक लिख के दो, और घर बस रहा है तो भैया बसाओ जितना जल्दी हो सके, बढ़िया। Okay, so bye.